Hello viewers, welcome back to our YouTube channel. जैसा कि अभी हमने पिछली video में बात की थी बैक क्या होती है, ईयर बैक क्या होती है, अब बात आती है स्पेशल बैक क्या होती है और ये कब लगती है। स्पेशल बैक क्या होती है और ये कब लगती है, आज हम आपको फुल डिटेल में इस video में एक्सप्लेन करेंगे, तो video को ध्यान से देखना और चीज़ों को समझना। चलिए video को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जब आपके 50% नंबर किसी सब्जेक्ट में आते हैं तब आपको जो है पास आउट कर दिया जाता है। मतलब आपको पास होने के लिए 50% नंबर जो है चाहिए पर सब्जेक्ट में। अगर आपका पेपर 80 नंबर का है तो आपके 40 नंबर होने ही चाहिए। 40 नंबर से कम जब आपके आते हैं तो आपको बैक लगा दी जाती है, आपकी उस सब्जेक्ट में बैक लगा दी जाती है जिसमें आपके 40 से कम नंबर आते हैं। और d pharma में कि दो सब्जेक्ट से ज़्यादा जब आपकी किसी तीन सब्जेक्ट में बैक हो जाती है तब आपकी जो है वो ईयर बैक में गिनी जाती है। मतलब अगर आपकी दो सब्जेक्ट में बैक है तो आप नॉर्मली बैक का फॉर्म भरेंगे और बैक को अगली बार में क्लियर कर लेंगे। लेकिन दो से ज़्यादा आपकी तीन सब्जेक्ट में बैक आ जाती है तब आपकी ईयर बैक लग जाती है। और ईयर बैक में क्या होता है, आपको उस ईयर के सारे एग्ज़ाम जो हैं वो दोबारा से देने पड़ते हैं। आप नेक्स्ट ईयर में या नेक्स्ट क्लास में जो है नहीं प्रमोट किए जाते हैं। तो ये होती है ईयर बैक। अब बात करते हैं special back. Special back final year के बच्चों की ही लगती है। इसमें क्या होता है, जैसे आपने फाइनल ईयर के एग्ज़ाम दिए हैं और आपकी एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में बैक आ गई और इस वजह से आपके क्या होगा, डिग्री और या diploma या मार्कशीट आपकी जो है वो रुक जाएगी। आपके जब अगली बार में जब बैक के फॉर्म भरे जाएंगे तब आपका जो है बैक का फॉर्म भरा जाएगा और आप उसको क्लियर करेंगे, उसके बाद में आपकी डिग्री और मार्कशीट आएगी। इस बैक को स्पेशल बैक बोला जाता है। मतलब फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स जो होते हैं वो अगर उनकी किसी सब्जेक्ट में बैक आ जाती है तब उसको स्पेशल बैक बोला जाता है, क्योंकि वो अपना जो ड्यूरेशन होता है कोर्स का वो कंप्लीट कर चुके होते हैं, उसके बाद में उनको एग्ज़ाम देना पड़ता है बैक का, इसलिए ये स्पेशल बैक बोली जाती है। तो यही थी आज की video. video आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना। कोई डाउट हो तो instagram पर आप हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।